नवरातरी के अउसर पर आज हमारी सरकार ने विरांगना रानी दुरगावती की राज़धानी संग्रार्मपुर में जब केबिनेट की बेठक की ये हैं, तो केबिनेट की बेठक के माद्यम से कई सारे काम कियें, कई सारे नेड़े लिएं, उन नेड़ों में से हमारे मंत्री स्रीमनी प्रहलाग पटेल जी ने उल्ले किया होगा मैं कुछ को दोहराना चाहूंगा किसानों के प्रती हमारी सरकार की जो वचंद बदता है वो सबसे पहले है मुझे इजबात का अनंदे किसानों के लिए आज हमने अपनी केबिनेट में किसान परिवार के लिए मात भी आज हमारी सरकार भड़ेगी यह ने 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 हमने यहां पर्वेट के लिया है एक बड़ा ने और आपके बीच बताना चाहूंगा यहां काफी संक्या में हमारे दिगंबर जेन समाज के लोग विराजमान है पूरा छेत्र और क्या दिगंबर क्या स्वैतां अंबर सभी जेन समाज के लिए हमारे द्वारा जो संकल्पत्र में भी था जिनके माध्यम से कितनी बड़ी योजना है केन बेतवालिंग की योजना ये बंदेल खंड की धरती पूरा छेत्र पानी के माध्यम से कहां से कहां जा सकता था लेकिन पुरवर्ती सही सरकारों ने इस दिसा में कोई काम नहीं किया बंदेल खंड के लोग पानी की आभाओं में अपने जीवन मे कश्ट भलई भोगते लिये लेकिन जीवन पानीदार जिया है जर्वत पड़ी तो अपनी तलवार लेके मैदान समाल करके देश के दुस्मनों का सरकाट करके भारत माता के चड़णों में चुटकी बर की देर ने किये हमारा अपना गोरों साली इतियास है और कई आये और क सारे लोगों ने अगर अपनी तलवार उनके पेर में रखिये वह हमारे वीर बुंदेला खंड के वीर नागरी के मैं इस बात की बढ़ाई देता हूं और क्या भाई क्या बहन रानी अवंति भाई रानी दुर्गावती लंबी परंपरा है जिसके आधार पर रानी की जहास तक 1857 में खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी क्या अभी धर्मेंजी ने भी कविता सुनाई दो तलवार लिये हातों में बढ़ती वहीर भवानी थी आनंदा आयाज सुन-सुन करके ये जो हमारा गोरोवसाली इतिहास है इस इतिहास के बलबूते पर पर नमात्मा की देहास है मानव जनम तो सबको मिलता है लेकिन मानव जनम मिलने के बाद अपने काम से अपने सासन से अपनी व्यवस्था से सनातन संस्कृति को इस्मरण करते वे गोरोवसाली इतिहास को जोड़ करके भविस्षी की इमारत बनाने के लिए आज किता अच्छा लाडली बहनाओं के खाते में पैसे क्या है ऐसा लगा कि हमारी आजी राखी मन गई आप सबको बढ़ाई देता हूँ आप सबको बंदन करता हूँ अभिनंदन करता हूँ हमारी विरोधी पार्टी के लोग कहते थे उज्वला गेस कनेक्शन की टंकी के पैसे नहीं दे रहो आओ हमारी यह सरकार देती जा रही है आखे हो तो देख लो हमारी जो एक एक बात जो कही गई है एक एक बात को सही करते हूँ हर मैने साड़े 400 रुपया प्रती गेस कनेक के माद्यम से हमारी सरकार ने दिये आज मुझे एक और बात बताना चाहिए आपके बीच रखूँ हां कि 2024 में हमारी सरकार द्वारा 18,984 करोड से जादा की रासी का लाड़नी बेहनाओं के लिए प्रावधान किया जोड़दार अविजन्दन करो साड़े 18,000 करोड एक तर पर आज 2,50,000 से अधिक लाड़नी बेहना है जोड़दार अविजन्दन करोड़ धाई लाग हो जाती है धाई लाग दमोजिले में अकेले इस इस इस्थान पर जिनको 12.500 रुपया मिल रहा है और आप चिंता मत करना ये रासी और बढ़ती जाएगी और बढ़ती जाएग भाई तुमने तो कभी दिया नहीं तुमको तो सरे उगलाडली बेहनाओं की योजना में संका ही संका मिलती थी तुमको जब हम बोलने खड़े होते हैं या हमारी बात आती है तो तुमारी चाती पर सांप लोडता है तुम हमेशा उसके बारे में प्रस्न खड़ा करते हो ल प्रदार कालिया वजाव जिनके माध्यम से योजना बन रही है साड़े वाला सुनी आने वाले समय में तो लक्तपती बहने बनाएंगे लक्तपती बहने ये योजना हमारी आगे काम कर रही है जीवन में जन्म तो परमात्मा देता है लेकिन सरकार के माध्यम से जीवन में आने वाली छोटी मोटी परेसानिया को हल करके अपनी भावी पीडी को अपने कदम से कदम मिला के लिए चलने के लिए प्रेवित करें जिस बात के लिए हमारी सरकार सदेव संकल पीते आज एक और यहीं पर 55,45,000 से अधिक ब्रद जन्द, कल्यानी, दिव्यांग हित्गराई के खाते में भी उनके महिने के सितंबर महिने के 332 करोड, 71,000,000 की पेंसन भी डाली गई है जोड़दार अभी दन्द करो ऐसे सभी सवर के भाई बेनों के लिए हमारा प्रदेश लगातार विकास के लिए संकल पीते जब यहां विकास की बात कर रहे हैं तो मुझे बताया है कि आज हमने सिंगल क्लिक के माद्यम से 6 अलग-अलग विकास कालियों के लिए 5,47,000,000 की लागत से लोकारपन के काम भी किये जोड़दार अभी दन्द करो लगबक 5,5,000,000 की लागत से और यहीं पर आज दमो जिले के इतिहास का प्रकासन करने के लिए दमो दर्सन की प गोशना होना चाहिए के नहीं होना चाहिए जरा बताओ इधर से आवाज नहीं आ रही करना चाहिए के नहीं करना चाहिए तो दमो को परेटन का केंद्र बनाया जाएगा ताकि बड़े पेमाने पे लोगों को लाब मिले इसी संग्रामपुर में लोग स्वास्त कल्यान वि मांगा है तो सी एम राई स्कूल भी यहीं पर दूसरे चरण में बनाने की घोष्णा की जाती है जरा काली वाली तो बजाओ ता अगली घोष्णा करूआ नहीं तो कंजूसी कर लूँआ ऐसा लगेगा कि आपकी मांग धिरे धिरे आपका पेट भर गया इसलिए लगना चाहिए कि हाँ ओर देव तो हमको ओर अच्छा लगेगा मास्क लाइट और स्ट्रीट लाइट संग्रामपूर में देने के लिए पंद्रेवे वित्त के माध्यम से ये गामबिक बनाने की यहाँ गोष्णा की जाती है स्ट्रीट लाइट और मास्क लाइट भी संग्रामपूर के माध्यम से राणी दुरगावति मंगल भवन बनाने की मांग मेरे पास आई हैं। पाग संग्रामपुर में भी बनाने की मांग की गई है यहीं बनाने की जाती है जोड़दार ताली बजाओ और आपके पुर्व सांसत वर्तमर मंत्री जी का अभिनेंदन करो जल संसाधन विभागवारा देवरी में नभीन तालाब बनाने की घोष्णा करवाने के लिए आग लेकिन आज एक नया रिकार्ड बना है मुझे नहीं मालूम के आजादी के पहले भी कभी कोई केबिनेट हुई होगी पहली बार दमों में रानी दुर्गावती के सासनकाल को इस्मरन करते वे हमारी सरकार ने मानी मोदी जी के नेतरत में संकल पलिया था कि हमारे प्रदेश प्रदेश्ट में भी मनाई और मिर्णे किया कि हमारे अपने भगवान गोपाल करश्ट का हितियास मद्देश से जुड़ता है भगवान सिक्षा करन करने आए भगवान के कई घटना करम यहां से जुड़े में तो भगवान के जहां-जहां चरण पड़े वो सब इस्थान को तिर्थ बनाने का काम हमारी सरकार के द्वारा किया जाएगा यह निर्णे भी हमने किया है नारी ससक्तिकरन को लेकर भी हमारी सरकार में एक सब्ता मनाने का निर्णे किया है आज से लगाकर के पूरे नवरात्री तक बहन के लिए मार्सल आर्ट स्कूल में सिखाया जाए भी सबएब गया देड़ एंडD आज तो बहुत देर हुई है और आज जो आननड आया है ऐसा आननड कभी आया नहीं लेकिन आप सब का अभार मानता हूं हमारे बीच सभी बहनाओं के लिए रोजगार के लिए सागर में सम्मीट की थी मुझे इस बात की प्रसनता है कि यहां हटाते अंदर एक बड़ा कारखाना आएगा और बड़े छोटे संभिला करके बड़ी संख्या में बुंदेल खंड में अकेले सागर में 23,000 करोड किसको कहते 23,000 करोड जोरदार ताली बजाओ 23,000 करोड के निवेस आएं और लगबग प्ते ही लोगों को रोजगार के हर जिले के अंदर अलग अलग प्रकार के कारखाने आएंगे और उन कारखानों के माद्यम से पूरा बुंदेल खंड की धरती बदलेगी और उत्रहने ये केन बेतवा के माद्यम से आप सबसे निवेदन करता हो या किसान परिवार के काफी लोग बेठे हैं, अपनी जमीन को बचा के चलना, अपनी जमीन मत बेचना, मोका पड़े पैसे की जरवत हो, छोड़ा करजा ले लेना, किसी मकान को देना हो तो दे देना, लेकिन जमीन बचाना, आप जमीन बचाओगे, भविश्वे पंजाब हर्याना को मात करेगा ये बु पूरे छेतर के अंदर समूचा छेतर हमारे पूरे किसानों का जीवन अपनी आई से डबल होगा उनकी फसलों की आमदानी और फसल के साथ साथ अब तो हमने गोपालन भी बढ़ावा दे रहे हैं बोले गोमाता की 33 क्रोड देवी देवता का वास होता है गोमाता में हमारी सरक कार एक के बाद एक बहुत सारे निर्णे करती जा रही है आने वाले समय में प्रत्येक निर्णे का हैसास आपको होगा लेकिन सबसे बड़ा निर्णे तो अब जो लोकसभा विदान सभा होंगे यसाश्वी प्रधान मंद्री ने घोशना कर दिये एक देश एक चुनाओ त समय बीग